समय निकाल कर जरूर सुने असली नकली की पहचान। पहला, चावल में प्लास्टिक और आलू से बने नकली चावलों की मिलावट होती है। यह शरीर में जाकर पाचन संबंधी समस्याओं सहित कई तरह की परेशानियां पैदा करते हैं। इसकी पहचान के लिए इन्हें उबलते वक्त देखें, यह अलग तरह की गंध पैदा करते हैं। दूसरा, यदि शहद शुद्ध होगा तो उसकी बूंद पानी की तली में चली जाती है, वह पानी में घुलता नहीं, जबकि नकली शहद पानी में घुल जाता है। तीसरा, मावे की जांच के लिए सैंपल लेकर टेस्ट ट्यूब में भरें और उसमें 20 एमएल पानी डालकर उबालें। ठंडा होने पर इसमें दो बूंद आयोडीन डालें। अगर सैंपल का रंग नीला हो जाए तो इसमें स्टार्च मिला हुआ है। चौथा, दूध असली है या नहीं, इसे जांचने के लिए दूध में एक बूंद आयोडीन डालें। यदि दूध सफ़ेद रहे तो असली है और यदि बैंगनी रंग में बदल जाए तो मिलावट है। हरे मटर के दानों को अत्यधिक हरा दिखाने के लिए इसमें मैलाकाइट ग्रीन को मिलाया जाता है, लेकिन यह सेहत के लिए हानिकारक होता है। इसकी पहचान के लिए मटर के दानों को कुछ समय तक पानी में मिलाकर रखें। अगर यह हरा रंग छोड़ने लगे तो समझिए इसमें मिलावट है। पिसी लाल मिर्च को पानी से भरें, कांच के गिलास में डालें। पानी लाल हो जाए तो समझे मिलावट है। हींग का टुकड़ा अपनी जुबान पर रखें, यदि शुद्ध है तो चरचरा और कड़वी लगेगी। धनिया पाउडर में आयोडीन मिलाएं, अगर काला हो जाए तो मिलावट है। थोड़ा सा दूध अलग लेकर उसमें शोरे के तेजाब यानी नाइट्रिक एसिड की दो से तीन बूंद डालें। यदि दूध में पानी की मिलावट होगी तो दूध और पानी अलग-अलग हो जाएंगे। कुछ केसर गंधक के तेजाब में डालें। यदि केसर का रंग काला हो जाए तो केसर असली है, नहीं तो नकली है। एक शीशी में हल्दी डालकर उसमें नींबू का रस डालें। यदि रंग बदल जाए तो समझे मिलावट है। हल्दी में प्रायः पीला रंग मिला होता है। यह जांचने के लिए पानी में थोड़ा सा हाइड्रोक्लोरिक एसिड मिलाकर उसमें हल्दी डालें। पानी यदि बैंगनी रंग का हो जाए तो मिलावट है। दानेदार घी में आलू की मिलावट जांचने के लिए बर्तन में से जमा हुआ घी लेकर हाथ में मसलें। यदि जमा घी नहीं पिघले और कुछ भाग दाने रह जाएं तो समझे मिलावट है। एक छोटी शीशी में थोड़ा सा घी लेकर शीशी को पानी के बर्तन में डालकर गैस पर चढ़ा दें। शीशी का घी जब पिघल जाए तो उसमें दो तीन बूंद शोरे का तेजाब मिला दें। यदि घी का रंग नहीं बदले तो समझे शुद्ध हैं। शीशी के घी को काम में ना लें, इसे फेंक दें।
असली घी में वनस्पति घी की मिलावट का संदेह होने पर थोड़ा सा घी मिट्टी के कोरे कसोरे पर लगाकर रख दीजिए। यदि थोड़ी देर बाद वहाँ सफ़ेदी जमी रह जाए तो समझे घी में मिलावट है। वनस्पति घी शुद्ध है या नहीं, इसे जांचने के लिए उतना ही चीनी लीजिए और घी व हाइड्रोक्लोरिक एसिड मिलाकर अच्छी तरह हिलाएं। यदि मिश्रण का रंग लाल हो जाए तो घी में मिलावट है। चाय में यदि लकड़ी का बुरादा मिला हो तो पानी में डालने पर ऊपर तैरने लगेगा। चाय में लोहे के बुरादे की मिलावट परखने के लिए उस पर चुंबक फहराएं। असली हींग लाली लिए होता है, जबकि नकली हींग भूरे व मटमैले रंग की होती है। असली हींग पानी में डालते ही तुरंत घुल जाता है और पानी हल्के दूधिया रंग का हो जाता है। कॉफ़ी पाउडर को एक मग पानी में डालें। यदि कॉफ़ी शुद्ध होगी तो कुछ देर जमी रहेगी, फिर थोड़ी देर बाद ऊपर आएगी। यदि मिलावट होगी तो नीचे ही बैठ जाएगी। शुद्ध नमक पानी में घोलने पर घुल जाता है। असली शहद की बूंद कपड़े पर चिपकती नहीं है। शुद्ध शहद पर मक्खी के पंख चिपकते नहीं हैं। शुद्ध शहद में रुई की बत्ती बनाकर जलाने से तुरंत आग पकड़ लेती है। गरम मसालों में प्रयोग होने वाली दालचीनी भी कई बार मिलावटी होती है। दालचीनी में मिलावट के तौर पर अमरूद की छाल मिलाई जाती है। इसकी पहचान करने के लिए इसे हाथ पर रगड़ कर देखें। अगर आपको इसका रंग नज़र आए तो यह असली है, अन्यथा नकली। काली मिर्च की शुद्धता परखने के लिए उसे पानी भरी कटोरी में डालें। यदि वह तली में बैठ जाए तो असली है, नकली काली मिर्च यानी कि पपीते के बीज ऊपर ही तैरते रहते हैं। हल्दी में चार बूंद नमक का तेजाब डालें, रंग बैंगनी हो जाएगा। अब उस पर थोड़ा पानी डालें, बैंगनी रंग उड़ जाए तो समझें हल्दी शुद्ध है, वरना मिलावट है। यदि हींग शुद्ध हो तो उसे आग में डालने पर चमकीली लौ पैदा होती है और तुरंत सुगंध युक्त धुआं उठता है। सब्जियों को गहरा हरा रंग देने के लिए उसमें पैराफिन लिक्विड मिलाया जाता है। इसकी जांच करने के लिए एक गीले कॉटन को सब्जी के ऊपर लगाएं। अगर कॉटन का रंग नहीं बदला तो ठीक है, लेकिन अगर उसका रंग हरा हो गया तो समझ ले उसमें मिलावट है। एक कांच की प्लेट में थोड़ा सेला चावल डालें। अब चावल के ऊपर सफ़ेद रंग का भीगा हुआ चूना डालें। अगर असली है तो चूने के नीचे वाले चावल वैसे ही रहेंगे, जबकि नकली चावल का रंग लाल हो जाएगा।
तो ये थे वो टिप्स जिनको जानकर आप असली नकली की पहचान कर सकते हैं और अपने स्वास्थ्य को सही रख सकते हैं। दोस्तों, आपको हमारी ये जानकारी कैसी लगी और कौन सी जानकारी सबसे अच्छी लगी, आप हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। दोस्तों, यदि आपको हमारी ये वीडियो अच्छी लगे तो आप हमारी इस वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर करें और हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब करें। यदि आप हमें फेसबुक पर देख रहे हैं तो आप हमारे फेसबुक पेज को लाइक और फॉलो ज़रूर करें। तो दोस्तों, फिर मिलते हैं ऐसे ही ज़बरदस्त टिप्स के साथ नई वीडियो में। तब तक के लिए धन्यवाद। आप सभी अपना ख्याल रखना। आपका दिन शुभ व मंगलमय हो।